रातें देंगी बता नींदों में तेरी ही बात है।
हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से video editing करने वाले हैं, जैसा कि आप वीडियो के स्टार्टिंग में भी देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस प्रकार का video editing करना बहुत ही आसान है, बस आपको वीडियो के एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएँ। तो फ्रेंड, वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है kinemaster. तो इसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, editing के लिए अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पर हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ पर आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हम 1.1 का रेशियो लेंगे। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फ़ोटोज़ को ऐड करेंगे। तो जिस भी फाइल में आपका फ़ोटोज़ फाइल को ओपन कर लेना है एंड यहाँ से आपको अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने फ़ोटोज़ को ऐड कर ले रहा हूँ। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और यहाँ से हमें बैक आना है, स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम फर्स्ट वाले फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ऊपर के साइड में पेन से जूम में जाना है और इसे हमें बराबर कर देना है और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके सेट कर लेना है। अब यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हम सेकंड वाले फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे, पेन से जूम में जाएंगे और इसे बराबर करेंगे और फ़ोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके सेट कर लेना है। तो यहाँ पर हम अगले वाले फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे तो ये फ़ोटो मेरा पहले से ही सेट है तो इसे हमें छोड़ देना है। अब इस वाले फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे, पेन से जूम में जाएंगे और इसे बराबर करेंगे और फ़ोटो को हमें दोनों फिंगर से अच्छे से सेट कर लेना है। तो इसी प्रकार से आपको अपने सभी फ़ोटोज़ को सेट कर लेना है। फ्रेंड, यहाँ पर आप चाहो तो अपना फ़ोटो भी यूज कर सकते हो। सेट करने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे और यहाँ से हमें स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना ट्रांजिशन इफेक्ट डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पर आपको इस स्क्वायर वाले बॉक्स पर क्लिक करना है। तो जैसे आप स्क्वायर वाले बॉक्स पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर ट्रांजिशन इफेक्ट में आ जाओगे। तो यहाँ से आपको एक इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है। तो इसका नाम है जूम स्विच। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको ऊपर वाले बॉक्स में जाना है, यहीं से आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद इस वाले फाइल को ओपन करना है एंड यहाँ से हमें फर्स्ट वाले को दे देना है। देने के बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। अब यहाँ पर हम सेकंड वाले बॉक्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर उसी वाले फाइल को ओपन करेंगे, यहाँ पर हमें सेकंड वाला दे देना है। तो इसी प्रकार से आपको सभी में मिक्स करके दे देना है। आप चाहो तो एक ही वाले को दे सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे दे दे रहा हूँ। देने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे और यहाँ से हमें स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड, इस वीडियो को हमें एक बार सेव कर लेना है। तो उसके लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस रो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड, जब तक हमारा वीडियो सेव हो रहा है तब तक हम वेट कर लेते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमारा वीडियो सेव हो चुका है। अब यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आएंगे और यहाँ से हमें एक स्टेप और बैक आना है।
अब यहाँ पर हम दोबारा से प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हमें अब के बाद 16.9 वाले रेशियो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट न्यू पे क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम सबसे पहले अपने उसी वाले वीडियो को ऐड करेंगे जिस वीडियो को अभी अभी एक्सपोर्ट किया था, तो उसी वाले वीडियो को यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ से कट करेंगे और यहाँ पर हमें स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम पेन से जूम में जाएंगे तो इसे हमें बराबर कर देना है और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके फुल स्क्रीन में सेट कर लेना है। सेट करने के बाद यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें ऑन नीचे के साइड में आना है, तो यहाँ पर इसकी मैग्नेट को ऑन कर देना है और यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड इसमें अपना एक टेम्पलेट video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड इस टेम्पलेट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से कट कर देना है। उसके बाद नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन में आना और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड यहाँ पर हमें फर्स्ट वाले वीडियो को सिलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें डुप्लीकेट एज लेयर बना लेना है। बनाने के बाद यहाँ पर हम दोबारा से कोने के साइड पर क्लिक करेंगे और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है। उसके बाद लाना हमें कुछ इस प्रकार से इस राउंड पर सेट करना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से आपको भी सेट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सेट करने के बाद यहाँ पर आपको आ जाना है क्रॉपिंग में। तो यहाँ पर इसकी मैश को इनेबल करेंगे और शेप में जाएंगे तो राउंड वाले शेप को रख लेंगे। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आएंगे और इसे हमें अच्छे से क्रॉप कर लेना है। राउंड वाले सर्कल में ही आपको अच्छे से क्रॉप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर इसकी फायदर को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा देना है ताकि जो हमारा एक्स्ट्रा पार्ट फ्रेम से बाहर निकल रहा है वो भी अच्छे से रिमूव हो जाए। अब यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड यहाँ पर हम दोबारा से इसी वाले वीडियो को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमें कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें डुप्लीकेट बना लेना है। डुप्लीकेट बनाएंगे कुछ इस प्रकार से निकाल लाना है। उसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है। एंड यहाँ पर इसकी साइज को हमें कुछ इस प्रकार से छोटा करना है। छोटा करने के बाद लाना हमें इस वाले फ्रेम में अच्छे से सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स में अपना एक पार्टिकल video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें आ जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने पार्टिकल वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने पार्टिकल वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें आ जाना है स्प्लिट स्क्रीन में और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर देना है। एंड यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें और नीचे के साइड में आना है तो यहाँ पर हम ब्लेंडिंग में आएंगे और इसे हमें स्क्रीन कर देना है। एंड यहाँ से हम कुछ इस प्रकार से बैक आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स में अपना ब्लर इफेक्ट डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर इफेक्ट में आना है। एंड यहाँ से हम बेसिक इफेक्ट में आएंगे तो यहाँ से हमें फर्स्ट वाले को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे तो इसे हमें फुल स्क्रीन में अप्लाई कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर कोने के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है। और यहाँ पर जो इसकी ड्यूरेशन है इसे खींच कर यहाँ पर हमें वीडियो के एंड तक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से बैक आएंगे, स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। तो फ्रेंड हमारा वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। इसमें सॉन्ग अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो सॉन्ग लगाने के लिए सिंपली आपको इस ऑडियो के सेक्शन में जाना है, यहीं से आप ऐड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड आपको वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपनी अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो उम्मीद है फ्रेंड यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। बस आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।